बनारस की घाटो पर टेहलते दिखे रालाभट और रनबेर कपूर स्टार कपल आलीयाभट और रनबेर कपूर ने एक बार फिर अपनी फिल्म रह्म अस्ठgrowth की शूटिंग फिर से शुरू करती है दुनों को मंगलवार को बनारस की घाट पर देखा गया जहां रन्बीर सफेज टी-शिट और नीले रंग की डनिम में लाल शर्ट के साथ थे वही आलिया यलो कलर की ड्रस में बहुत प्यारी लग रही थी फिल्म डिरेक्टर आयान मकरजी की फिल्म में एक साथ उनकी पहली फिल्म है जिसके 9 सितंबर 2022 को सिनमा घरों में हिट होने की उमीद है वारांटसी में आलिया और रन्बीर का घाट से बाहर निकलती हुए एक वीडियो सामने आया है जिसमें आलिया और इंस स्वीवलेस क्रॉप टॉप और बूट्स के साथ ही यलो स्कॉट में थी वो गर्मी को मात देने के लिए हाथ में एक छोटा पंखा लेकर चल रही थी एक सीन फिल्म आने के बाद रन्बीर उनके साथ चल रहे थे आलिया और रन्बीर को मंडे को वारांटसी के लिए रवाना होते हुए भी देखा गया था जहां आलिया एक सफीद क्रॉप टाप और धीले डेनिम में थी जबकि रन्बीर एक सफीद टीशिट और काले रंकी डेनिम में थे वो उस वक्त एक साथ फ्लाइट लेने के लिए मंबई एरपोर्ट पहुँचे थे फिल्म में आलिया ने इशा की भूमिकने भाई है और रन्बीर ने ब्रमहस्त में शिवा की भूमिकने भाई है जिसमें अमिताब बचन, नाकार, जुनक किनेनी और मौनी रॉय भी इंपोर्टन रूल्स में है पिछली हफ्ती आलिया के 29 बोधे के मौके पर उनका इशा के रूप में इंट्रॉरक्शन कराने के लिए छूटल सा टीजर जारी किया गया था 31 सिकंड के टीजर की शुरुआत आलिया और रन्बीर को इशा और शिव के रूप में देखने के साथ हुई इसके बाद उन्होंने फिल्म में अपना एक अलग लुक दिखाया आलिया ने इंस्टेग्राम पर टीजर शेयर करते हुए लिखा था मुझे बोधे की विशिस इशा से मिलने के लिए बहतर दिन और बहतर तरीका नहीं सोच सकती वैसे फिल्म की कहानी इंडियन माथोलॉजी पर बेस्ट है और इसकी ट्रायलॉजी बनने वाली है जिसके पहले पार्ट में शिव और ईशा एक दूसरे से प्यार करने लग जाते हैं ये पांच भारती लांगुजेस में रिलीज होने वाली है हिंदी, तमिल, तेल, गू, मलयालम और कंडर में फिल्म का दूसरा और तीसरा पार 2024 और 2026 में आने वाला है सलमान खान सलीकर शारुक खान तक खाने के बड़े शौकीन है ये आक्टर्स जानी इनकी फेवरिट डिश बात अगर खाने के आती है तो आम आदमी से लेकर खास आत्मी सब के अपनी एक पसंद होती है किसी को दीखा पसंद होता है तो किसी को खाने में कम मिर्श पसंद होती है कोई विश खाता है तो कोई नॉन विश का दिवाना होता है आज हम आपको बताने वाले हैं खानी के बारे में ही लेकिन मामला बॉलिवर्ट से जुड़ा हुआ है इस खबर में हम आपको बॉलिवर्ट स्टार के फेवरिट खानी यानि की उनकी फेवरिट डुशिस के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे खाए बिना ये लोग नहीं रह बात करते हैं अगर सलमान खान की तो बॉलीवूट के भाइजान सलमान खान को खाने में सबसे ज़ाधा पिर्यानी पसंद है। अश्का शर्मा यानि की विराट कोली की पत्नी और बॉलिवुड की सुपरस्टार अनुश्का शर्मा को चिकन बटर मसाला बहुत पसंद है। वहीं अक्षर कुमार की तो फीवरिट है करी, चाइनीज खाना और तंदूरी जो की उनके मेन्यो में हमिश्च आयड रहता है। वहीं दपेका की बात तरें तो उनको साउथ इंडियन फूड बहुत पसंद है। और जब भी मौका लगता है वो इन्हें जरूर खाती है। और रितिक रोशन उनका खाना तो सबका फीवरिट खाना है। यानि कि उनको समोसा खाना बहुत पसंद है। कब आप भी गेस कर सकते हैं कि बॉलिवूट के किस फेवरिट स्टार से आपकी फेवरिट दिश मैच करती है। बिर्यानी के बाद हलवे का लुथ उठाती दिखी करीना कपूर खान। रिसेंटली करीना कपूर ने अपने बिर्यानी खाते हुए एक वीडियो को शेयर किया था और कहा था कि वो अब dessert प्लान कर रही है। ऐसे में अब अक्रोस ने अपना एक और नया वीडियो शेयर कर दिया है जिसमें वो बिर्यानी के बात हलवा खाते हुए नजर आ रही है करीना कपूर बॉलिवूर्ड की नंबर वन अक्रोस है और उनकी हर एक अदा पर उनकी फैन्स फिता हैं करीना कपूर ने रिसेंटली बिर्यानी खाते हुए अपना एक वीडियो शेयर किया था और कहा था कि वो अब डिजर्ट फ्लान कर रही है रिसेंटली बिर्यानी खाते हुए करीना ने वीडियो शेर किया था तो उन्होंने कैप्शन लिखा था अभी सही कल का डेजर्ट प्लान कर रहे हूँ जिसके बाद एक्क्रस ने एक और वीडियो शेर किया और उसमें वो हलवा खाते हुए दिखी है इसके बाद उन्होंने वीडियो को शेर करते हुए कैप्शन में लिखा करीना के इस पोस को ही मिंटो में हजारों की लाइक्स और कॉमेंट्स मिल चुके है वैसे आपको बता दें एक सोशल मीडिया यूजर ने वीडियो पर कॉमेंट करते हुए लिखा हमें लल चाना छोड़ दो तो एक यूजर ने लिखा लगता है काफी दिनों बाद डाइटिंग तोड़ी है बात करें फिल्मों की तो जल्दी ही करीना आमेर खान के साथ उनकी मूस्ट अवीटिड फिल्म लाल सिंग चठा में साथ पे निज़र आने वाली है